होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। होली के आठ दिन पहले लगने वाला होलाष्टक चल रहा है और होली का त्योहार बस अब आ ही चुका है और फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन चैत्र माह की प्रतिपदा तिथि को रंगों वाली होली खेली जाती है। तो होलिका दहन को लेकर वैसे तो कई तरह की पौराणिक कथाएँ हैं, मान्यताएँ हैं, लेकिन क्या आपको पता है होलिका दहन की अग्नि में कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जो आप डाल दें तो जीवन की परेशानियों से, मुश्किलों से आप बाहर आ जाएँगे। जो भी आपके कष्ट है, ग्रहों की बुरी दशा है, वो शांत हो जाएगा। होली का त्योहार जीवन में उमंग लेकर आता है। अभी तक जो जीवन में आपने दुख झेले, परेशानियाँ झेली, वो सभी होलिका की अग्नि में आपको डाल देनी है। कैसे डालेंगे, अपनी राशि अनुसार क्या उपाय करेंगे, वो कौन सी आपकी वस्तु है जिसको डालने से जीवन की मुश्किलें कम होंगी। आज हम पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित बातें करेंगे और आप राशियों के अपनी अपनी राशि के अनुसार आप चीज़ों को होलिका की अग्नि में डाल दें तो जीवन की मुश्किलें जरूर कम होगी। अभी तक आपने जितने उपाय किए या आपने जितने भी सुने हैं, आज हम आपको पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित महाप्रयोग बताने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपके जीवन के संकटों को दूर करने के लिए, आपके जीवन की जो परेशानियाँ हैं उसको समाप्त करने के लिए क्या डालें। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष वालों, जटा वाला नारियल अपने घर के मंदिर में रखें। नारियल के ऊपर लाल कलावा लपेट दें, कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं, चावल और बतासे भी थोड़ा सा ले लें। अब नारियल पर अपनी समस्याएँ बोलते हुए कलावा आपको बांधना है और नारियल को जब होलिका दहन हो तो उसकी अग्नि में डाल दें। अगर आप बाद में भी जाते हैं तो भी आप डाल दीजिएगा, स्वास्थ्य की मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। बात करते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि वालों, आप गुलाबी रंग का एक वस्त्र ले लें या लाल रंग का ले लें, आपके पास जो भी है। अब ग्यारह सुपारी और पांच कौड़ियाँ, अगर ग्यारह सुपारी ना हो तो एक ही सुपारी ले लें और एक कौड़ी ले लें। लाल कपड़े या गुलाबी कपड़े में इसको बांधें। चंदन और आप चाहें तो चंदन या गुलाब की इत्र इसमें थोड़ा सा लगा दें। अपने ऊपर से सात बार उतार कर होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। जो भी आपके रोजगार की मुश्किलें हैं, समस्याएँ हैं, वो समाप्त हो जाएगी और आपका रोजगार बढ़िया चलेगा। मिथुन राशि। मिथुन वालों, देखिए, आप भगवान श्री गणेश को सत्ताईस मखाने का भोग लगाइए या फिर गणेश जी के सामने रख दें, भोग ना लगाकर आप रख दें यूं ही। एक घी का दिया गणेश जी के सामने एक मुखा जलाइएगा। अब अपनी इच्छा बोलते हुए हाथ से मखाने अग्नि में डाल दें। नौकरी से जुड़ी हुई जितनी भी मुश्किलें हैं, समस्याएं हैं, वो आपकी समाप्त हो जाएगी और गणेश जी की कृपा से आप सही समय पर सही डिसीजन ले पाएंगे। कर्क राशि।
कर्क वालों, आपको होलिका की अग्नि में गेहूं का आटा या चावल के आटे से आप एक चौमुखा दिया बनाएं। अब इस दीपक में तिल का तेल डालें। अगर तिल का तेल ना हो तो सरसों के तेल डाल दें, दो चार दाने काला तिल डाल दें। घर के मुख्य दरवाजे पर इसको रखिएगा और होलिका की जब आप पूजा करेंगे तो जौ के 27 दाने होलिका की अग्नि में डालिएगा। दाम्पत्य जीवन की परेशानी समाप्त होगी, प्रेम बढ़ेगा। सिंह राशि, आप पान का एक पत्ता लीजिए, पान के पत्ते पर एक सुपारी रखिए और दो लौंग लीजिए, उसको घी में डुबो कर इस पान के पत्ते पर सुपारी के साथ रख दे। याद रखिए, घी लगा कर रखिएगा लौंग को, और एक बतासा भी रख दीजिए। अब इसको अपने घर के सभी लोगों के ऊपर से सात बार उतार लें और होलिका की अग्नि में डाल दें। याद रखिए, आपको बतासा भी रखना है और होलिका की अग्नि में डाल देना है, आपके सभी बिगड़े हुए कार्य बन जाएंगे। कन्या राशि, कन्या वालों, आपको होलिका के दिन, होलिका दहन जिस दिन होगा फाल्गुन पूर्णिमा को, आपको चाहिए होगा ग्यारह लौंग और ग्यारह हरी दुर्वा घास। उसको लेकर आप बच्चों का हाथ लगवाकर घर के मंदिर में रखवा दें और होली की अग्नि में लौंग और जो हरी दुर्वा घास है आप उनको डलवा डाल दें, खुद भी डाल सकते हैं। आपके बच्चे बुरी नज़र से बचे रहेंगे ताउम्र। तुला राशि, तुला वालों, आप पीपल का एक पत्ता ले लें और एक जायफल ले लें। याद रखिए, पीपल का पत्ता एक और उसके ऊपर जायफल रखें। इसके ऊपर एक चुटकी अक्षत चावल जिसको कहते हैं, साबुत चावल रखें, थोड़ा सा टुकड़ा मिश्री रखें। अब इसको हाथ में लेकर पूरे घर में घूमें और घूमकर आप इसको होलिका की अग्नि में डाल दें और घर के बाहर मुख्य दरवाजे पर आप ओम का निशान बनाइए, रोली से या फिर सिंदूर से बनाइए। घर के झगड़े खत्म होंगे, कलह कलेश समाप्त होंगे, घर में प्रेम बढ़ेगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक वालों, आपको एक पान के पत्ते पर, याद रखिए पान का पत्ता पर एक सुपारी रखना है और पांच कमल गट्टे की बीज को घी में डुबो कर रखें। घी में अच्छा से उसको कर लें, कवर कर लें और पान के पत्ते पर सुपारी और पांच कमलगट्टा का बीज रखें और सभी को 27 बार ओम हनुमते नमः का जप करते हुए अग्नि में डाल दें। आपके व्यापार की समस्या खत्म हो जाएगी, आपका व्यापार खूब चलेगा। धनु राशि, धनु वालों, आपको चाहिए होगा एक सूखा नारियल जिसको हम गरी कहते हैं, गरी गोला, जो नारियल में पानी नहीं होता, सूख जाता है, आपको वो नारियल चाहिए। अब उसको थोड़ा सा कट कर लें, काट लें और सात तरह का अनाज रखिए, एक मुट्ठी मिलाकर रख लें और एक मुट्ठी उठाकर सात तरह का जो अनाज है आप उस नारियल में भर दें। भर के घर के मंदिर में रखें और जब होलिका की पूजा होगा तब नारियल को माथे से छूकर आप अग्नि में डाल दीजिए। आपके जीवन की नौ के नौ ग्रह की समस्या समाप्त हो जाएगी।
क्योंकि धनु वालों पर थोड़ा सा अभी ग्रहों का खेल कुछ बिगड़ रहा था, लेकिन अब धीरे धीरे चीज़ें अगस्त अप्रैल के महीने से बढ़िया हो रहा है, तो यहाँ से टेंशन नहीं है, लेकिन आप जो भी परेशानी है उसका आपको निवारण मिल जाएगा। मकर राशि, पीपल का एक पत्ता ले लें। अब इस पत्ते पर थोड़ा सा काला तिल रखें, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, एकदम थोड़ा सा। अब अपनी इच्छा बोलें, मनोकामना बोलें और पत्ते को घर की पश्चिम दिशा में रखिए। शाम के समय अपने ऊपर से सात बार उतार कर होलिका की अग्नि में इस पीपल के पत्ते पर जब आपने काला तिल रखा है उसको डाल दीजिए। नज़र दोष से मुक्ति मिलेगी, क्योंकि मकर वाले को बहुत जल्दी जल्दी नज़र लगती है, तो इनसे आप बचे रहेंगे। कुंभ राशि, आपको चाहिए होगा एक पान का पत्ता, एक मुट्ठी हवन की सामग्री रखें पान पत्ते पर। अब मन की इच्छा बोलकर होली की अग्नि में इसको डाल दें। जो भी आपके जीवन में जायदाद को लेकर झगड़े हैं, जो परेशानी है, जो मुश्किलें हैं, वो समाप्त हो जाएगा। मीन राशि, मीन वालों आपको चाहिए होगा एक पान का पत्ता, साबुत लेना है, टूटा हुआ नहीं। इसमें एक मुट्ठी हवन सामग्री रखें, एक हल्दी की गांठ रखें, एक सुपारी रखें और थोड़ा सा कपूर रख दें। अब होलिका की इन सभी चीज़ों को हाथ में लेकर सात बार परिक्रमा करें और अग्नि में डाल दें। जो भी शारीरिक कष्ट है, जो समस्या है, आपकी साढ़े साती भी शुरू हो चुकी है, तो वो समाप्त हो जाएगी और साढ़े साती के दुष्प्रभाव से आप मुक्त हो जाएंगे। तो ये तो थी होलिका की अग्नि में अपनी राशि के अनुसार क्या डालें कि जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाए। होलिका की पूजा जरूर करें और होलिका दहन के दिन कुछ ऐसी वस्तु है जिसको जरूर खाना चाहिए।
होलिका दहन के दिन छोटे से प्रयोग किए जाते हैं। एक तो आप दिन के समय जब स्नान करेंगे, होलिका दहन पूर्णिमा तिथि को होती है, अब दिन में जब स्नान करेंगे तब आटे का उपटन लगाइए। बाकी चीज़ें आप नहीं भी मिलाते हैं तो भी चलेगा। अब इस उपटन को इकट्ठा कर लें और होलिका दहन की अग्नि में अगर डाल दें तो आपके मानसिक जो परेशानी है, जो शारीरिक कष्ट है, उससे रक्षा होती है। देखिए, भारतीय अगर हम परंपरा की माने तो नए साल की यहाँ से शुरुआत होती है, तो पुराने साल की विसर्जन दी जाती है होलिका दहन के दिन, और नए साल की आगमन से हम रंग के साथ, अच्छे अच्छे भोजन के साथ, खुशियों आनंद के साथ शुरुआत करते हैं। होलिका दहन की अग्नि में गेहूं की बालियां और उपटन जरूर जलाइए, आप कुछ करें या ना करें, और अग्नि को प्रणाम कीजिए। तो इस दिन विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए विशेष प्रयोग किए जाते हैं।
अगर वैवाहिक जीवन की समस्या हो तब होलिका की कम से कम तीन परिक्रमा करने के बाद एक गोमती चक्र उसमें डाल दें। आप चाहें तो सात भी डाल सकते हैं, लेकिन एक भी डालने से होगा। अगर आपको पैसों की समस्या है, आप चाहते हैं पूरे साल खूब पैसा आए, तब चंदन की लकड़ी होलिका दहन की अग्नि में डालिएगा। अगर रोजगार की परेशानी है, नौकरी रोजगार आपकी नहीं चल पा रही, तब एक मुट्ठी, याद रखिए मुट्ठी में लेकर ही डालना है, पीली सरसों होलिका की अग्नि में डालिएगा और फिर अपनी मन्नत कहिए। अगर बीमारियां ज़्यादा परेशानी दे, लंबी बीमारी है या किसी तरह कोई परेशानी है, आप उससे छुटकारा चाहते हैं, तो हरी इलायची अर्पित कीजिएगा। आप चाहते हैं कि तंत्र मंत्र से बुरी परे जो लोग तांत्रिक क्रियाएं करते हैं, आप उनसे परेशान हैं, निगेटिव एनर्जी से परेशान हैं, तो एक मुट्ठी काली सरसों, जो लाल वाली सरसों होती है ना, वही सरसों एक मुट्ठी आपको अग्नि में डालना है। अगर आपके जीवन में स्वास्थ्य की बहुत समस्या है, जीवन मरण का प्रश्न है, तब एक मुट्ठी काला तिल होलिका की अग्नि में डालें। और अगर चाहते हैं कि पूरे साल सब कुछ बेहतर रहे, धन सुख ऐश्वर्य सुख शांति अच्छा स्वास्थ्य रहे, तब कपूर डालिएगा। तो होलिका के अग्नि में ये सभी चीज़ें डालने से आपकी मुश्किलें कम होंगी। अग्नि को प्रणाम कीजिएगा, पहले ज़मीन पर थोड़ा सा जल दें, फिर अग्नि में गेहूं की बालियां, गोबर के उपले और काला तिल, ये तीन चीज़ जरूर डालें। इसके बाद अपनी मन्नत के अनुसार चीज़ें डालें, तीन बार परिक्रमा करें, फिर अपनी मनोकामना कहिएगा और बाद में राख ले आइए। पूरे घर परिवार को तिलक करें, खुद भी तिलक करें और इसको स्टोर करके रखें। जब भी अच्छे कार्य के लिए घर से निकलें तब इस होलिका की राख से तिलक करके निकलिए, माथे पे या कंठ में, आपके कार्य जरूर पूरे होंगे। फिलहाल आपसे विदा लेंगे, धन्यवाद।